Hello friends, dev online help में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज आप जानेंगे यूट्यूब के एक नए अपडेट के बारे में। अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हैं तो अब आपको 24 परसेंट टैक्स पे करना होगा यूएस पॉलिसी के अनुसार आपकी जो भी अर्निंग होगी उस पर। यानी कि अब यूएस से जो भी आपके पास व्यूअर्स आते हैं और उनसे आपको जो भी अर्निंग होती है उस पर आपको 24 परसेंट टैक्स पे करना होगा। लेकिन अगर आप इंडिया से हैं तो आपको ट्रीटी की जो यहाँ पर नियम के अनुसार आपको जो है यूएस से कुछ छूट मिलेगी, जिसमें आपको 15 परसेंट टैक्स पे करना होगा। तो अब आपको 31 मई तक जो है अपना tax information form fill up करना होगा। तो इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाले हैं किस प्रकार से और कहाँ से आपको अपना tax information form fill up करना है। तो आप बिल्कुल इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें, पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं, ठीक है। बिना स्किप किए आपको देखना है, कोई भी गलती नहीं करना है। तो फ्रेंड, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन बटन है उसे भी ऑल प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारी सभी आने वाली लेटेस्ट वीडियोज़ के जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने Adsense Account को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपकी एडसेंस की जो भी डिटेल्स होगी वो आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पर पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं, ये यहाँ पर आपको मैसेज शो करेगा और अगर आपको नहीं शो करता है तो आप इस नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन से भी इस मैसेज को जो है ओपन कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इम्पोर्टेंट, तो देख सकते हैं आपको यहाँ पर टैक्स इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड जो है यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे आप जो है पूरी लाइन को रीड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है टैक्स पे करना होगा, जो भी यूट्यूब क्रिएटर है उनके लिए नोटिफिकेशन रहेगा। इसके नीचे आपको तीन ऑप्शन भी मिल जाएंगे, तो आप देख सकते हैं मैनेज टैक्स इन्फो, तो इस पर आपको क्लिक करना है फर्स्ट वाले ऑप्शन पर। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू टैब ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर में ऑप्शन दिखाई देगा ऐड टैक्स इन्फॉर्मेशन, तो आपको इस बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद आपके सामने एक लॉगिन पेज ओपन होएगा जिसमें आपको अपनी ईमेल आईडी का पासवर्ड फिल करना है और इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से आपका एडसेंस फिर से लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा what type your YouTube account, यानी कि आपका जो अकाउंट है वो किस टाइप का है, इंडिविजुअल है या फिर आपका बिजनेस अकाउंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा अपना अकाउंट टाइप। तो यहाँ पर आपका नेम शो करेगा, जो भी आपने एडसेंस में अपना नेम दिया है वो यहाँ पर आपको आ जाएगा। तो अगर आपका इंडिविजुअल अकाउंट है तो आपको इंडिविजुअल सिलेक्ट करना है, बिजनेस अकाउंट है तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमारा इंडिविजुअल है तो इसे सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे।
तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक और ऑप्शन आ चुका है, आर यू ए सिटीजन और रेसिडेंट। तो अगर आप यूएस के यहाँ पर निवासी हैं, यूएस से आप जो है बिलोंग करते हैं, तो आपको यहाँ पर यस करना है, अन्यथा आप यहाँ पर नो कर देंगे। अगर आप अदर स्टेट से कैंडिडेट हैं या अदर, ठीक है, इंडिया से है, तो हम यहाँ पर नो कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक और ऑप्शन आ चुका है, जिसमें आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा अपनी टैक्स से रिलेटेड डिटेल्स को। तो जिसमें अगर आपका इंडिविजुअल अकाउंट है तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है, ठीक है, नॉन यूएस कैंडिडेट को, ठीक है, जो इंडिविजुअल अकाउंट है जिनके पास, तो उन्हें फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, जिसे आप यहाँ पर रीड भी कर सकते हैं डिटेल्स को। और सेकंड ऑप्शन में अगर आप जो है आपका बिजनेस अकाउंट है, बिजनेस अकाउंट है और आपका यहाँ पर यूएस के कैंडिडेट हैं आप, ठीक है, यूएस से क्रिएटर हैं, तो आपको सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा। तो हम यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे इंडिविजुअल के लिए और इस पर क्लिक करेंगे ब्लू कलर के बटन पर। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेस होगा यहाँ पर। इसके बाद आपका यहाँ पर जो भी Adsense Account में नेम है वो आपको यहाँ पर शो कर जाएगा, तो आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर आपका कोई बिजनेस है तो आपको बिजनेस नेम यहाँ पर टाइप करना है, ठीक है। अगर अन्यथा आप इसे खाली छोड़ दीजिए अगर आपका इंडिविजुअल अकाउंट है तो। तो हम इसे खाली छोड़ देंगे, यहाँ पर आपको कुछ भी यहाँ पर फिल नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको कंट्री ऑफ सिटीजन सिलेक्ट करना है, यानी कि आप जिस भी कंट्री से हैं, तो हम यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट करेंगे सर्च करके। तो यहाँ पर हमें इंडिया मिल चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको इंडिया सिलेक्ट करने के बाद सबमिट करना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलेगा, तो आप देख सकते हैं फॉरेन टिन। तो फॉरेन टिन यहाँ पर आपको क्या फिल करनी है, यहीं पर काफ़ी सारे जो है लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो फॉरेन टिन इसका मतलब है, टिन का मतलब टैक्स इन्फॉर्मेशन नंबर। तो यहाँ पर आपको टैक्स इन्फॉर्मेशन नंबर यानी कि आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर फिल करना होगा। तो जो भी आपका पैन नंबर है वही आपका टिन नंबर होता है। तो यहाँ पर हम जो है अपना पिन नंबर फिल करेंगे, सॉरी पैन नंबर फिल करेंगे, जो भी पैन कार्ड नंबर है हमारा, तो यहाँ पर हम फिल कर देते हैं। तो बिल्कुल आपको सही से चेक करके फिल कर देना है, बिल्कुल भी आपको कोई गलती यहाँ पर नहीं करनी है। तो यहाँ पर हमने पैन कार्ड नंबर फिल कर दिया और इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने एड्रेस इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। तो आपको अपना जो भी आपका एड्रेस है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा।
तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं जो भी आपने Adsense Account बनाते टाइम आपने जो एड्रेस दिया है वही एड्रेस आपको यहाँ पर फिर से फिल करना होगा, ठीक है। तो आप बिल्कुल सही सही वही एड्रेस आपको फिल करना है जो आपका Adsense Account में एड्रेस डला हुआ है। तो यहाँ पर हम एड्रेस फिल कर देते हैं। फिल करने के बाद जो है आपको यहाँ पर अगर आपका रेसिडेंट एड्रेस और पोस्टल एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पर चेक मार्क कर देना है, ठीक है। अन्यथा आप अलग-अलग एड्रेस भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका एड्रेस कंप्लीट होने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। चेक मार्क करने के बाद अब आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पर टैक्स ट्रेटी का जो ऑप्शन आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो क्या आप क्लेमिंग करना चाहते हैं टैक्स ट्रेटी से, तो आपको यहाँ पर यस और नो का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यस कर दीजिए यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको, ठीक है, ये हमने यहाँ पर यस पर क्लिक कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर नीचे एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, resident of country claiming treaty with US, यानी कि यहाँ पर इंडिया का जो है यूएस से ट्रेटी जो भी कॉन्टैक्ट है उसके तहत आपको यहाँ पर चेक मार्क करना होगा अगर आप यस करते हैं तो। तो यहाँ पर भी हम चेक मार्क करेंगे क्लेमिंग के लिए, जिससे कि हमारा जो टैक्स है वो 15% हो जाएगा 24% से, ठीक है। तो यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट करेंगे आप, जो भी आपकी रेसिडेंट कंट्री है। इंडिया सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एडसेंस की कौन-कौन सी आप सर्विसेज का यूज करते हैं, तो सबसे पहले वो आप सिलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पर एडसेंस फर्स्ट ऑप्शन जैसे ही सिलेक्ट करेंगे, अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आर्टिकल का, तो देख सकते हैं पैराग्राफ वन इसे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको जीरो रेड्यूस रेट इसे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और दूसरा ऑप्शन आप, आपको यहाँ पर चेक मार्क कर देना है एक बार। इसके बाद आपको दूसरे ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है मोशन वाले पर, मोशन पिक्चर एंड टीवी, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद आर्टिकल सिलेक्ट करेंगे ट्वेल्थ और यहाँ पर आपको विथ होल्डिंग रेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है पंद्रह परसेंट। इसके बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर थर्ड नंबर पर जो है रीजन आपका, ठीक है, अदर कॉपीराइट, तो इस पर आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको आर्टिकल बारह सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको विथ होल्डिंग रेट में पंद्रह परसेंट सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर भी चेक मार्क कर देना है और ऊपर भी जो चेक मार्क करने के ऑप्शन के बॉक्स दिखाई दे रहे हैं वहाँ पर भी आपको चेक मार्क कर लेना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है।
ठीक है, तो देखिए हमने यहाँ पर ऊपर वाले बॉक्स पर चेक नहीं कर पाया था। चेक मार्क करने के बाद सबमिट कर दीजिए, नेक्स्ट कर दीजिए। अब आपको थोड़ा सा प्रोसेस करना है। इसके बाद देख सकते हैं आपका जो फॉर्म है, जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पर आ चुकी है पूरी कंप्लीट होकर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन पर चेक मार्क कर देना है एक बार। आप चाहें तो इसे रीड कर सकते हैं डिक्लेरेशन को, और चेक मार्क कर दीजिए यहाँ पर। जैसे ही आप चेक मार्क कर देते हैं इस बॉक्स पर, इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने आ चुका है your signature. तो यहाँ पर आपका जो भी लीगल नेम है, जो भी आपने एडसेंस में दिया है, वो नेम आपको अपने डॉक्यूमेंट से चेक करके बिल्कुल सही सही स्पेलिंग फिल कर देना है। तो यहाँ पर हम फिल कर देते हैं, ठीक है, नेम। तो जैसे ही आपका जो भी नेम है एडसेंस में वो फिल हो जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे नेम फिल करने के बाद आपको यहाँ पर जो है दो ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से न्यू ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं एक्टिवेशन एंड सर्विस प्ले, ठीक है, परफॉर्म के बारे में आपको पूछा गया है, तो आपको यहाँ पर विथ यूएस, तो इसमें आपको जो है नो कर देना है और यहाँ पर आपको जो है डिक्लेरेशन पर चेक मार्क कर देना है। चेक मार्क करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे भी आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, जिनमें से आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन मिलेगा एक तो यहाँ पर, ठीक है, कि आपने पहले का भी पेमेंट रिसीव किया है अगर, तो आपको यानी कि आपने कभी पहले पेमेंट रिसीव नहीं किया है तो आपको फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अगर आप न्यू कैंडिडेट है, पहली बार आपका एडसेंस यहाँ पर क्रिएट हुआ है और अगर आपने पहले से पेमेंट ले रखा है, ठीक है, एक भी बार आपका पेमेंट आ चुका है, तो आपको जो है सेकंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। और जो न्यू है एडसेंस पर जिनका अभी तक पेमेंट नहीं आया वो फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, हमारा जो है पेमेंट आ चुका है, तो इसे सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर चेक मार्क पर। इसके बाद यहाँ पर इस डिक्लेरेशन पर फिर से चेक मार्क करेंगे नीचे, और यहाँ पर चेंज पर आपको कोई भी यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, आपको डायरेक्ट नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है। इसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर आ चुका है स्टेटस में अप्रूव्ड। इसके बाद यहाँ पर जो भी आपका रेट है वो यहाँ पर आ चुका है, देख सकते हैं पंद्रह परसेंट क्लेम हो चुका है और यहाँ पर भी पंद्रह परसेंट क्लेम हो चुका है और जो डब्ल्यू एस टी रेट थी वो यहाँ पर जीरो परसेंट हो चुकी है। तो फ्रेंड इस प्रकार से हमारा जो एडसेंस का जो टैक्स इन्फॉर्मेशन था फॉर्म वो कंप्लीट सक्सेसफुल हो चुका है फिलअप। तो यही इसी तरीके से आप किसी भी कैंडिडेट का या किसी भी क्रिएटर्स का जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, चाहे आप न्यू जो है यहाँ पर Adsense Account क्रिएट किए हों या फिर आपका पहले से अकाउंट क्रिएट है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में लाइक ज़रूर कर दीजिए, ठीक है, और इस इन्फॉर्मेशन को भी और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी अपना जो है यहाँ पर Adsense Tax जो फॉर्म है वो फिलअप कर सकें।
तो फ्रेंड, और अगर आपका कोई भी सवाल या डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से भी सवाल पूछ सकते हैं, आपका जो भी डाउट है। तो फ्रेंड, मिलते हैं कोई न्यू वीडियो में कोई न्यू टॉपिक के साथ। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you for watching.